शिमला में पानी का संकट खड़ा हो गया है। कई क्षेत्रों में तीन से चार दिन में पानी मिल रहा है। वहीं विक्रमादित्य सिंह ने अपने कार्यालय में बैठकर जल प्रबंधन निगम को वार्डों में टैंकरों के जरिए पानी देने के निर्देश दिए। साथ ही शिमला शहर में निर्माण कार्यों पर पूरी तरह से रोक लगाने का फरमान जारी कर दिया है। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि गर्मी के चलते पानी के जल स्रोत में पानी का स्तर कम हो गया है, जिसके चलते पानी की कम सप्लाई शिमला पहुंच रही है। इसको देखते हुए जल प्रबंधन निगम, नगर निगम के अधिकारियों के साथ बैठक की गई और लोगों को टैंकरों के जरिए पानी देने को कहा गया है।